आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये बड़ी दुखद खबर आ रही है, Pakistan में मंदिर पर अटैक किया गया। हालांकि अटैक करने के बाद, लेकिन उसके बाद जो Mob था, मतलब उसने मंदिर तोड़ा, उसके बाद फिर यहाँ पे रिपेयरमेंट चालू किया। हम बात करेंगे दोस्तों। और अब, अब बांग्लादेश में भी आ, मंदिरों में तो, मंदिरों को तोड़ा गया। अब ये बहुत गलत बात है। बात एक एक चीज को देखेंगे आज। चलिए चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करिए, इंस्टा पे फॉलो करिए, टेलीग्राम पे इसकी pdf आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो पिछले हफ्ते आपको पता ही है कि हिंदू मंदिरों को डैमेज किया गया था। सेंट्रल Pakistan में ये हुआ था। क्राउड आया, पूरा Mob आया, और हम ये देखते हैं कि वो पूरा का पूरा क्राउड जो था Bhong town eastern Punjab province में पांच दिन पहले अटैक किया गया था। और अभी ये बताया गया है कि हिंदू मंदिर की, जो मंदिर तोड़ा गया था उसकी मरम्मत कर दी गई है और वापस हिंदुओं को सौंप दिया गया है। मामला दोस्तों ये है कि जब कोर्ट ने एक आठ साल के हिंदू लड़के को बेल दे दी, अब इसके ऊपर आरोप ये लगा था, इसके ऊपर ब्लास्फेमी का आरोप लगा था, ठीक है, इसके ऊपर ईश निंदा का आरोप लगा था कि इसने क्या किया है कि धार्मिक ग्रंथ पे पेशाब कर दी है, ऐसा बोला गया था लोकल रिलीजियस स्कूल में। तो ये जो है दिक्कत हुई थी। साथ ही साथ NCERT ज्योग्राफी का शानदार हमारा कोर्स है दोस्तों, जरूर अवेल करें, सिक्स टू ट्वेल्थ NCERT. कल से मैं क्लासेज जो है वो लूंगा। तो अब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर खुर्रम शहजाद ने बोला है कि अब Hindus वापस इसमें पूजा कर सकेंगे। पांच दिन पहले तोड़ दिया मंदिर और अब हमने मरम्मत करके इनको वापस दे दिया है। तो I am really sorry, धार्मिक ग्रंथ पे नहीं, जो स्कूल लाइब्रेरी की कारपेट थी, आरोप ये लगा है कि आठ साल के बच्चे में, अब भाई देखिए इस्लामिक, क्योंकि ये रिलीजियस स्कूल था, वहां की लाइब्रेरी थी, तो यहाँ पे इस्लामिक रिलीजियस टेक्स्ट रखे हुए थे। तो अब आरोप ये लगा, अब आठ साल का बच्चा दोस्तों, आठ साल का है वो, उसको क्या अकल, क्या पता नहीं सही भी है नहीं है, किसी ने उसको उकसा दिया, ये भी नहीं पता। तो ऐसा आरोप है कि उसने, उस आठ साल के बच्चे ने कारपेट पे यूरिनेट कर दिया, पेशाब कर दी। और जब ऐसा हुआ तो हम ये देखते हैं कि इसको गिरफ्तार कर लिया गया और उसके ऊपर ब्लास्फेमी के, ईश निंदा के आरोप लगा दे। भाई ब्लास्फेमी, Pakistan में ब्लास्फेमी का मतलब ये है, बहुत सारे कट्टर देशों में ये कानून है कि अगर आपने धर्म के खिलाफ कुछ भी बोला तो आपको मौत की सजा भी हो सकती है। ये कानून जो है ना, कई बार ये जो कानून है ये गलत पर्पस के लिए यूज होता है, किसी को फंसाने के लिए यूज होता है। जैसे मान लीजिए कोई बड़ा आदमी और किसी से उसकी दुश्मनी है, वो जबरदस्त इसमें ब्लास्फेमी का आरोप लगा देगा। इसमें जो फंसते हैं ज्यादातर वो माइनॉरिटीज फंसते हैं Pakistan में, जो क्रिश्चियंस होते हैं, जो Hindus होते हैं।
उनके ऊपर ही आरोप लगता है। हालांकि मुस्लिमों पे भी आरोप लगते हैं ब्लास्फेमी के, अक्सर ये दुश्मनी निकालने के लिए काम आता है। तो ये जो Mob है इसने Pakistan, Pakistan में जब ये हुआ ये पूरा का पूरा, उसके बाद इस लड़के को बेल दे दी कोर्ट ने। जब कोर्ट ने देखा कुछ नहीं है भैया तो कोर्ट ने बेल दे दी। अब उसके बाद Pakistan में जो क्राउड था वो गुस्सा गया और फिर हम ये देखते हैं कि मंदिर में तोड़फोड़ शुरू कर दी, दरवाजे में आग लगा दी। और फिर उसके बाद अभी पांच दिन बाद, एक हफ्ते बाद हम ये देखते हैं कि मंदिर में को रिपेयर किया गया और वापस हिंदुओं को सौंप दिया गया। अब इसमें आप समझिए कि 50 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया है। यस, अथॉरिटीज ने, बहुत अच्छी बात है, इट्स गुड कि तुरंत पाकिस्तानी अथॉरिटीज एकदम आ, हम ये देखते हैं कि उसमें आई और 50 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया और 150 लोगों के खिलाफ मुकदमे दायर कर लिए गए हैं। मेन सस्पेक्ट है ये। अथॉरिटीज ने बताते, इन्होंने बताया कि देखो यहां पे जिन्होंने हमला किया है वही Temple को, वही मंदिर को रिपेयर भी करवाएंगे। 150 लोगों को समझ लीजिए कि दे हैव बुक्ड वेंसडे को जो अटैक हुआ था, है ना। और यही बताया कि मुस्लिम और हिंदू यहां पे बहुत ही अच्छे से रहते हैं, पीसफुली रहते हैं। लेकिन अभी रिसेंटली हम देखते हैं कि हिंदू टेम्पल्स, हिंदू मंदिरों पे बहुत ज्यादा अटैक बढ़ गए हैं। District police officer Rahim Yar Khan Asad Sarfaraz ने बोला था कि मेन सस्पेक्ट को अरेस्ट कर लिया गया है और अभी और को भी हम सस्पेक्ट जो है वो और जितने और सस्पेक्ट हैं उनको भी हम अरेस्ट करेंगे। ये खबर थी। आई होप इसमें, आई होप मतलब इसमें पसंद आने वाली तो कोई बात नहीं है, लेकिन इस तरीके का अटैक Pakistan में काफी बढ़ गए हैं। और अभी बांग्लादेश पे मैं एक लेक्चर लूंगा, बांग्लादेश पे भी हिंदू मंदिर पे काफी तगड़े से अटैक किया गया है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.